के हार्ड वर्क, इस टीम के एफर्ट की वजह से निरंतर सेकेंड ईयर में भी लाइव लेक्चर्स के थ्रू इस तरह से डी ये जो भी आपका you know JEE का सिलेबस होता है, इंजीनियरिंग का सिलेबस होता है, बहुत सारे नीट वाले बच्चे भी देख रहे हैं, तो बहुत ही मजा आता है इस तरह से लाइव लेक्चर्स में आप लोग आके इसको अटेंड करिए। Thank you everyone, I am Jayant Nagda, I am your JEE coach, और चालू करते हैं लेक्चर नंबर सिक्स जो कि आपका magnetic force में moving coil galvanometer का वर्किंग होता है उस पर बेस्ड है। और उसके अलावा बच्चों हमारे जो भी लेक्चर्स है वो हमने इस लिंक पे डाल दिए हैं। This is a new link, आप लोग को डेफिनेटली ये नई वाली लिंक पे जल्दी से अपडेटेड लेक्चर्स, उनके नोट्स, उनके डीपीपीज को देख लेना चाहिए, रेगुलरली फॉलो करना चाहिए। Live daily dot M E slash JEE is that perfect link जो कि पूरी लाइब्रेरी है, वीडियो लाइब्रेरी है। बुक्स को आप लोग जैसे पहले रीड करते थे, अब आपको लेक्चर्स से वो चीजें समझनी है और डेफिनेटली प्रैक्टिस के भी सारे सोर्स यहीं पे है। उसके अलावा हम लोग टेलीग्राम पे भी अवेलेबल है बच्चों। टेलीग्राम एक ऐप होती है, टेलीग्राम की ऐप को पहले डाउनलोड करें, उसके बाद क्रोम में जाके क्रोम में जाके आप लोग ये line live daily dot M E slash chat लिख के एंटर मारेंगे, you will be added to this Telegram group, जिसपे बहुत सारे बच्चे बहुत रेगुलरली इस चैनल से जो पढ़ रहे हैं वो सभी मौजूद हैं। और साथ साथ बच्चों आपको यहाँ पे Unacademy dot com Unacademy subscription पे भी एक बार चेकआउट करना चाहिए। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स, वो टॉप ऑथर्स, वो टॉप कंट्री के ऑथर्स जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी घर पे पढ़ते हैं, और वो एक बैच वाइज फॉर्मेट जिसमें हमारे बच्चे वहां पे Unacademy डॉट कॉम पे भी पढ़ते हैं। एंड वहां पे बहुत सारी इस तरह की स्पेशल क्लासेस जो कि फ्री क्लासेस है मैं रेगुलरली ले रहा हूं। So you can check out this link tinyurl dot com slash special Jayant. इस पे क्या है, बहुत सारे वन शॉट रिविजन्स जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक डाइपोल आपको काम में आएंगे। लास्ट ईयर भी मैंने NLM, basic maths, collision, gravitation, इन सब के वन शॉट रिविजन्स किए थे और उनको मैं इस साल भी कर रहा हूं। तो आप लोग इस लिंक को रेगुलरली अपडेट होती चेक करते रहिए। और इन वन शॉट्स के अलावा आपको जो स्ट्रैटेजी सेशन है जो आपको हेल्प करेंगे अपनी JEE में, डेफिनेटली वो भी देखने चाहिए। तो बच्चों यहाँ पे जो बेस्ट कंटेंट है इस Unacademy JEE चैनल पे और डेफिनेटली इन स्पेशल क्लासेस में you will get to see the most awesome content out there on the entire YouTube, और उसको देखते रहिए, उसको फॉलो करते रहिए, यही मैं चाहता हूं। बच्चों अगर आप किसी भी पॉइंट पे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेते हैं, make sure you go for the longest term plan, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल होगा। जैसे यहाँ पे fifteen hundred per month, rupees पंद्रह सौ पर मंथ में बच्चे JEE main advance olympiad level तक की प्रैक्टिस, परफॉर्मेंस, केवीपीवाई सिलेक्शंस सब कुछ चल रहा है। तो आप लोग जयंत लाइव कोड से वहां पे एनरोल हो सकते हैं। जयंत लाइव कोड से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है, मेरी पर्सनल गाइडेंस, और आपको ये वाला प्राइस और ज्यादा कम होके rupees thirteen fifty per month, तेरह सौ पचास ईएमआई पेमेंट ऑप्शन वगैरह सब कुछ है। तो definitely go for it, if you can go for it definitely you should take it. तो बच्चों यहाँ पे लेक्चर नंबर सिक्स में एक पर्टिकुलर चीज है जो हमको डिस्कस करनी है, वो है moving coil galvanometer. ठीक है, Galvanometer एक इंस्ट्रूमेंट था जिसको हमने थोड़ा बहुत पढ़ा है। इनफैक्ट Galvanometer के एप्लीकेशंस हमने मीटर ब्रिज में, पोटेंशियोमीटर में याद है देखी थी। वहां पे मेन जो रोल होता है Galvanometer का वो ये होता है, it is used to measure the direction in which current is flowing. In fact एक पर्टिकुलर जीरो डिफ्लेक्शन वाली सिचुएशन आती है जहां पे Galvanometer को हमने मोस्टली यूज किया हुआ है, but otherwise also galvanometer is used in measuring the magnitude of the current. In fact direction of the current के लिए मोस्टली यूज होता है। डायरेक्शन ऑफ द करंट आपको याद होगा, इस तरह एक पॉइंटर होता है जो कि बीच में होता है, मतलब कि जीरो डिफ्लेक्शन है, फिर लेफ्ट में राइट में डिपेंड करता है कि कैसे करंट कैसे एंटर कर रहा है। तो यहां पे एक कॉइल होती है यार, इसकी जो वर्किंग होती है वो हमको आज डिस्कस करनी है। आपको याद होगा करंट इलेक्ट्रिसिटी के लास्ट लेक्चर्स में, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स के लेक्चर्स में इनफैक्ट हमने बात करी थी कि हम पूरा Moving Coil Galvanometer का, Galvanometer का इंटरनल वर्किंग भी समझेंगे। और क्योंकि हमने लास्ट लेक्चर में torque on the coil, torque and the coil को एक सिंपल सा एक्सप्रेशन डिराइव किया, उसको मैं यूज करूंगा and will get to understand why does this pointer, why does this pointer eventually moves, और ये मूव करता है उसकी क्या करंट सेंसिटिविटी है, क्या उसके मायने हैं। तो बच्चों ये जो पॉइंटर है ये स्केल पे बेसिकली आपको इधर उधर होके आपको रीडिंग देने वाला है, बट ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे हो पाता है, एक बार समझिए। यहां पे एक परमानेंट मैग्नेट्स के बीच में ये कॉइल रखा हुआ है आपने, ये दो परमानेंट मैग्नेट है, नॉर्थ और साउथ पोल इनके हैं, तो एक मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट करता है इस रीजन में, एक मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ की डायरेक्शन में इस तरह से एग्जिस्ट कर रहा है, नॉर्थ से स्टार्ट हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड साउथ में जा रहा है और वो इस कॉइल के थ्रू जा रहा है। यहां पे एक कॉइल दिख रही है आपको, so this coil can be made of any conductor, mostly copper का बना होता है, और एक कॉइल को आपने इस तरह की एक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर पे जो कि सॉफ्ट आयरन का बना होता है उस पर लपेट दिया रहता है, और ये कैसे उसको, अ, पॉइंटर से कनेक्ट होके उसको घुमाता है, यही तो समझना है। तो ये चीज को समझने के लिए आप लोग यहां पे कुछ पर्टिकुलर डायग्राम से उनको अगर समझ जाएंगे तो बहुत अच्छे से आपके दिमाग में बैठ जाएगा। Guys just, uh, think about this कि Galvanometer का वर्किंग, Galvanometer का वर्किंग किस पे बेस्ड है। पहली बात तो हम यहां पे समझ रहे हैं कि यहां पे कॉइल होना चाहिए, नॉर्थ और साउथ के बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड में वो कॉइल आपने रखा हुआ है। So the working principle of the moving coil galvanometer is actually based on the torque on the current loop, जो कि एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, और उसको इलेक्ट्रिकल करंट मेजर करने के लिए हम यूज करने वाले हैं। इस वर्किंग प्रिंसिपल को हम यूज करने वाले हैं कि अगर एक टॉर्क है इस तरह की कॉइल में जो कि नॉर्थ और साउथ के बीच में, मतलब एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में इस तरह का कॉइल रखा हुआ है, तो उसको टॉर्क क्यों लग रहा है उस कॉइल को, एक टॉर्क क्यों लग रहा है, ये चीज हमने कल के नॉर्थ से साउथ के बीच में मैग्नेटिक फील्ड अगर राइट डायरेक्शन में, फॉर एग्जांपल मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड अगर राइट डायरेक्शन में है और यहाँ पे करंट आप दौड़ा रहे हो उस कॉइल में, लेट से the current in this path is like this, upward direction में है, तो हमने एक DL cross B cross product किया था, हमने एक length vector cross B cross product किया था, तो वो एल क्रॉस बी कैसे आ रहा है, वो एल क्रॉस बी इस वाले कॉइल के एज पे क्या इनसाइड डायरेक्शन में इस पे एक फोर्स लगेगा, क्या बच्चों यहाँ पे एक I L B कर पे फोर्स इनसाइड डायरेक्शन में लगेगा, और इसी में करंट अगर ऐसे आ रहा है, अगर एल वेक्टर इसका ऐसे है तो एल क्रॉस बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल क्रॉस बी इस डायरेक्शन में हो जाएगा। इस कॉइल पे एक फोर्स की वजह से टॉर्क बनेगा, और वो टॉर्क हमने कल भी, कल भी बहुत ही अमेजिंग अंदाज में हमने कल भी वो कॉइल का एक्सप्रेशन देखा था। तो देखना यार यहाँ पे फिर से इस चीज को समझने के लिए हम लोग अलग ही एनिमेशन, अलग ही विजुअलाइजेशन ले रहे हैं। तो अगर ये आपका एक वो कॉइल है, ठीक है, और इस कॉइल में करंट है, इसकी एक पर्टिकुलर ऊपर वाली ओरिएंटेशन देखते हैं जिसमें अगर ये फोर्स और ये फोर्स की वजह से ये टर्न होने वाला है, तो ये कॉइल टर्न होने वाला है और इस कॉइल से जुड़ा हुआ पॉइंटर अल्टीमेटली टर्न हो जाएगा। This is the working principle of a moving coil galvanometer in which this coil is placed in the uniform magnetic field. Uniform magnetic field के कारण इस ब्रांच पे और इस ब्रांच पे आप देखेंगे, इस ब्रांच पे और इस ब्रांच पे, इसको इनफैक्ट हम टॉप व्यू से अगर देखेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। तो यार यहाँ पे करंट बाहर आ रहा है, यहाँ पे करंट बाहर आ रहा है, L cross B, L cross B आपको ये इस डायरेक्शन में एक फोर्स दे रहा है, ये इस डायरेक्शन में एक फोर्स दे रहा है, और उसकी वजह से ये कॉइल घूम जा रहा है, उस पर एक टॉर्क लग रहा है और उसको हम बैलेंस कर रहे हैं। यहाँ पे एक और स्प्रिंग देखी होगी आपने, उसको हम बैलेंस कर रहे हैं रिस्टोरिंग टॉर्क से। तो working principle is torque on the current loop in a uniform magnetic field will be used ultimately. वो टॉर्क को हम यूज करेंगे, वो टॉर्क अगर जनरेट हो रही है तो उस टॉर्क को अगर हम यहाँ पे एक पॉइंटर से कनेक्ट कर देंगे, इस कॉइल को पॉइंटर से कनेक्ट कर देंगे और वो हमको इलेक्ट्रिकल करंट की मेजरमेंट देगा। तो हाउ कूल इज दैट यार, somebody thought of this way way back. अभी ऐसे रिसेंट डिस्कवरी नहीं, ये तो दो सौ ढाई सौ साल पहले की एक वर्किंग है और उसको अभी हम समझने चाह रहे हैं, अपने सिलेबस का वो पार्ट है। तो let's try and understand this thing that how does the torque in a current loop जिसका एरिया वेक्टर ए है, ठीक है, और एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जिसका मैग्नीट्यूड बी है, जिसका डायरेक्शन सपोज आपको नॉर्थ से साउथ में दे रखा है, तो वो मैग्नेटिक फील्ड अगर इस डायरेक्शन में है, अगर इसका एक पर्टिकुलर एरिया वेक्टर है ना, इसमें करंट कैसे चल रहा है उस पर डिपेंड करता है, तो वो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड और टॉर्क के बीच में एक रिलेशन हमने कल की क्लास में डिराइव किया है। Is that an important relation? Yes. Is that a very simple relation also? यहां पे आपको याद होगा M, एक मैग्नेटिक मोमेंट पे अपन ने चर्चा करी थी। M is simply nothing but I into A, current multiplied by area vector, and current I multiplied by area vector multiplied by B, ये आपको एक टॉर्क का मैग्नीट्यूड देता है और वही टॉर्क अल्टीमेटली आपको करंट लूप पे निकालनी है so that you can measure the electrical current. तो वो कैसे होता है वो पूरा वर्किंग आप लोग को इस क्लास में, इस क्लास के इनफैक्ट पहले 30 मिनट्स में समझना है। और ये भी समझना है कि अल्टीमेटली जो डिफ्लेक्शन होगा, कॉइल का जो डिफ्लेक्शन होगा, थीटा से जो कॉइल का डिफ्लेक्शन होगा, वो moving coil galvanometer में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट होना चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात थी। अगर हमने इस तरह का एक गैल्वेनोमीटर का वर्किंग, गैल्वेनोमीटर का, अ, electrical measuring instruments lecture number 1 में ही हमने जिक्र किया था, क्योंकि यार अल्टीमेटली लेक्चर 2 में हमने मीटर ब्रिज और पोटेंशियोमीटर पढ़ा था और लेक्चर 1 में ही हमने एप्लीकेशन गैल्वेनोमीटर को कैसे एक एमीटर में, कैसे वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये सारी चीजें आपके प्रैक्टिकल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है एंड डेफिनेटली आपके थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। So I am saying that there we have used this concept that deflection theta, इस कॉइल का जो डिफ्लेक्शन होगा, इस पॉइंटर का जो डिफ्लेक्शन होगा basically that is proportional to the electrical current. ये एक कंसेप्ट हमको अल्टीमेटली वहां पे यूज भी किया था और यहां पे प्रूव करना पड़ेगा। वहां पे यूज किया था, वहां पे मैंने आपको बोला था यार जब भी एक कॉइल एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा होगा, नॉर्थ से साउथ में मैग्नेटिक फील्ड है, एक कॉइल है इस तरह का, उसको अगर हम इस तरह से रखते हैं और उसमें करंट दौड़ाते हैं, उस कॉइल में करंट दौड़ाते हैं, तो वहां पे एक डिफ्लेक्शन हो जाता है और वो जो डिफ्लेक्शन होता है, वो जो एंगुलर डिफ्लेक्शन होता है वो करंट के प्रोपोर्शनल होता है। इस चीज को आप मान लो और मैं वहां पे आपको, अ, प्रूव करवा दूंगा, समझा दूंगा। तो ये चीज को हमको आज प्रूव करना है। We have to in fact prove this particular thing in today's, uh, lecture. तो ये कैसे होगा ये देखना आपको यहाँ पे वर्किंग पूरा समझने की, अ, जरूरत है। यहाँ पे इस पॉइंटर को अगर हमने ऐसे कनेक्ट किया है, ठीक है, और नॉर्थ से साउथ में, नॉर्थ से साउथ में ये ब्लू कलर के एरोज आपको दिख रहे हैं, ये क्या है बच्चों, ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है। तो these are the magnetic field lines, है ना, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है। फिर आपको ये जो रेड कलर का एक लूप दिख रहा है, अब वो लूप पूरा नहीं दिख रहा है क्योंकि हम टॉप व्यू देख रहे हैं, हम इस पॉइंट पे उस लूप का टॉप व्यू देख रहे हैं। हमको काफी सारी चीजें यहाँ पे एक और डायग्राम में समझ में आएगी, बट मीनवाइल बच्चों, मीनवाइल आप ये वाला डायग्राम भी बनाना जिसमें if I am telling you that this is a coil जिसमें करंट यहां से एंटर कर रहा है और कैसे अंदर बाहर अंदर बाहर होके वापस से करंट जा रहा है। तो देखना this coil is ultimately wrapped up, है ना, इसको रैप किया हुआ है कॉइल को एक सिलेंड्रिकल कोर पे, है ना, एक सिलेंड्रिकल कोर पे इस तरह की एक कॉइल है आपकी, रेड से बनाई, हम भी रेड से बना देते हैं, जो कि सिलेंड्रिकल कोर, कोर पे इस तरह से रैप कर रखी है। The shape of that coil, if I ask you what is the shape of that coil, हाँ, इस तरह की एक कॉइल जिसको सिलेंडर पे हमने ऊपर, है ना, चढ़ा दिया है, और ये सिलेंडर का आप टॉप व्यू यहां से आप देख रहे हो, तो यहां से देख रहे हो तो ये ऐसा दिखेगा, ठीक है, और इससे आपने वो पॉइंटर अल्टीमेटली कनेक्ट भी कर दिया है, ये पॉइंटर आपने है ना, ऐसे कनेक्ट कर दिया। तो ये अगर डायग्राम है, ये वाला डायग्राम और ये वाला डायग्राम ऐसे है, इसमें मैग्नेटिक फील्ड है, इस कॉइल के थ्रू एक मैग्नेटिक फील्ड है। तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है यहाँ पे, आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि the current in the coil can be measured. I की वैल्यू जो इस कॉइल में जा रही है, जो इस करंट है ना कॉइल में घूम रहा होगा उसको आप मेजर कर सकते हो। And rectangular coil is use, है ना, ऑफन क्या होगा, रेक्टेंगुलर कॉइल इस तरह की आप यूज करोगे और उस रेक्टेंगुलर कॉइल में जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे, more the number of turns in the coil तो मोर इंक्रीज सेंसिटिविटी होगी। इसकी जो सेंसिटिविटी होगी, इसमें जो डिफ्लेक्शन होगा वो नंबर ऑफ कॉइल्स पे डिपेंड करेगा कि नहीं। अल्टीमेटली हमने एक पॉइंट पे मैग्नेटिक मोमेंट की बात करी थी यार, तो अगर मैग्नेटिक मोमेंट को हम n times I into A लिख रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, या तो एरिया को बढ़ा सकते हैं या फिर नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा सकते हैं। अब आपको इंस्ट्रूमेंट तो छोटा सा रखना है, एरिया को बहुत ज्यादा भी ऐसा नहीं कि किलोमीटर स्क्वायर्स तक बढ़ा सकते हैं, तो आप क्या सकते हैं वहां पे नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा सकते हैं। So more will be the magnetic moment, more will be the sensitivity, more will be the value of the torque, है ना। जैसे नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ेगा, मैग्नेटिक मोमेंट बढ़ेगा, torque is equal to M cross B बढ़ेगा और डेफिनेटली डिफ्लेक्शन ज्यादा होगा। तो ये कुछ आपको चीजें समझने की जरूरत है, थ्योरेटिकल पॉइंट्स है। यहाँ पे ये भी समझना है आपको कि ये एक सॉफ्ट आयरन का सिलेंडर है, है ना। ये जो सिलेंडर बनाया हुआ है आपने, ये किस मटेरियल का बनाया है बच्चों? This is a soft iron cylinder, okay. This is placed at the centre of the coil and amplify कर देता है। ये जो सॉफ्ट आयरन मटेरियल है ये मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा देता है। तो don't you think magnetic field भी अगर ज्यादा होगा, मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू भी ज्यादा होगा तो टॉर्क का वैल्यू ज्यादा होगा। Torque is equal to M cross B, है ना। टॉर्क को अल्टीमेटली हम एम क्रॉस बी बोल रहे हैं, एम की वैल्यू आई इंटू ए, तो एरिया ज्यादा हो या नंबर ऑफ टर्न्स हो तो N times I A, number of turns ज्यादा होना चाहिए, टॉर्क ज्यादा होगा, मैग्नेटिक फील्ड भी ज्यादा होगा तब, और उस केसेस में डेफिनेटली, डेफिनेटली आपको ये हेल्प करेगा। तो ये आपको थोड़ा बहुत है ना ऐसा कच्चा कच्चा समझ में आया, I know that, है ना। मैंने भी जब पहली बार पढ़ा था मुझे तो और ऊपर से गया था moving coil galvanometer. अपेरेंटली यार एक ऐसी चीज है जो कि एक बार वर्किंग आप देख लोगे तो समझ जाओगे, बट ये ऐसे करके समझ नहीं आएगा। तो आप लोग भी बुक्स पे रिलाई ना करें, आप लोग भी यहाँ पे ऐसे समझे कि this is ultimately a rectangular coil, है ना। What is there between north and south in this moving coil galvanometer is a rectangular coil, ठीक है। तो पहली बात तो हम ये बात कर रहे थे कि रेक्टेंगुलर कॉइल कैसे है। वो जो सॉफ्ट आयरन है, वो जो सॉफ्ट आयरन का कोर है, ठीक है, उस पर रेक्टेंगुलर कॉइल चढ़ी हुई है। आपको ये चीज समझ में आ रहा है, देखना यहाँ पे, ठीक है। ये पर्टिकुलर डायग्राम में, ये पर्टिकुलर डायग्राम में ये आपका एक रेक्टेंगुलर कॉइल है जिसमें करंट अल्टीमेटली घूमने वाला है। This is mostly made of copper, Also understand this is made of copper and copper is a good conductor, इसलिए वो करंट को अलाउ करेगा। फिर उसमें आप नॉर्थ से साउथ में जो मैग्नेटिक फील्ड है, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इस तरह से रखा हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे है, ये आपका अल्टीमेटली सिलेंड्रिकल पोर्शन है और सिलेंड्रिकल पोर्शन से आपने ये एरो कनेक्ट कर दिया है जो कि Galvanometer में टर्न करेगा। तो ये जो आपका कॉइल है बेटा, ये जो कॉइल है इसके, इसको किस पे रैप किया हुआ है? This is the cylindrical core, this is the cylindrical core, soft iron core, जिसको हम, अ, क्यों यूज कर रहे हैं, अल्टीमेटली सॉफ्ट आयरन मटेरियल क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि यार सॉफ्ट आयरन मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा देगा, there will be an amplification in the magnetic field, उसकी वजह से टॉर्क भी बढ़ जाएगा, और यार टॉर्क बढ़ जाएगा तो ये एरो में ज्यादा डिफ्लेक्शन आएगा। यस और no, that is what we want. Ultimately we want the galvanometer to have a better sensitivity. तो इसीलिए आप ज्यादा नंबर ऑफ टर्न्स भी रखते हैं, ज्यादा मैग्नेटिक मटेरियल सॉफ्ट आयरन की तरह यूज करते हैं। और ये अगर आपको समझ में आ रहा है तो आपको क्या समझना है mainly, that the torque of the magnetic field, torque produced by the magnetic field, जो कि हम expression tau is equal to M cross B से निकालेंगे, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड आपको पता है नॉर्थ से साउथ के बीच में मैग्नेटिक फील्ड है। Now this is balanced by a restoring torque of the spring, this is balanced by a restoring torque. यहां पे एक स्प्रिंग लगा रखी है, ठीक है। तो ये जो कॉइल है, ये जो कॉपर की कॉइल दिख रही है आपको, है ना, कॉपर वाला मटेरियल का कलर दिख रहा है, तो ये पॉइंटर जब इस टॉर्क की वजह से टर्न करेगा, ये कॉइल पूरा टर्न करेगा, तो यहां पे आपने एक स्प्रिंग, स्प्रिंग भी लगा रखी है, और जो स्प्रिंग है वो एक काउंटर टॉर्क प्रोड्यूस करेगा। Think of that spring, it will produce a counter torque, क्योंकि ये, अ, ये जो टॉर्क है लूप पे है और वो जो काउंटर टॉर्क है वो एक दूसरे को बैलेंस कर देती है, तो उसको हम restoring torque of the spring बोलते हैं। एक स्प्रिंग है, कॉइल है बेसिकली, है ना, एक और कॉइल है बट उसको कॉइल नहीं बोलेंगे हम, स्प्रिंग बोल देंगे। उसका अगर टॉर्शनल कांस्टेंट सी है, अगर उसका टॉर्शनल कांस्टेंट सी है, tau is equal to C theta is one equation will use. It's an equation similar to F is equal to K x. आपको F is equal to K x x एक स्प्रिंग के लिए इक्वेशन मैकेनिक्स में डेफिनेटली पता रही होगी। तो फोर्स होगा, ये फोर्स कांस्टेंट होगा, ये, ये डिस्प्लेसमेंट होगा। तो उसी तरह से ये टॉर्क, ये टॉर्शनल कांस्टेंट और वो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो these two equations are similar. We are going to use this equation at one point, which is the equation for the torque of the spring, और वो रिस्टोरिंग टॉर्क और ये वाली जो, अ, कॉइल पर लग रही टॉर्क दोनों बैलेंस हो जाती है। तो इस तरह से अल्टीमेटली Galvanometer वर्क करता है। लेकिन most important thing, I think the most important thing that you need to pay attention to is this fact that concave shape of the magnetic poles होती है। हमने देखा था मैग्नेटिक पोल्स की जो शेप है वो थोड़ी सी ऐसी एकदम स्ट्रेट नहीं है, नॉर्थ साउथ हमने देखा था वैसे होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये थोड़ा सा जो इसमें कर्व है वो concave shape of the magnetic poles क्या इंश्योर करता है? It ensures a radial magnetic field, it ensures a magnetic field which is like this. इसमें देखना, इसी डायग्राम में देखना मजा आएगा। ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहां पे बन रहा है नॉर्थ से साउथ के बीच में स्ट्रेट लाइंस में नहीं है, ये ऐसे घूम के है ना, ऐसे घूम के इस तरह से आ रहा है। So that is called a radial magnetic field, radially inward, radially inward till here, radially outward till here. और ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्यों जरूरी है? एक पॉइंट पे अगर हम टॉर्क निकाल रहे हैं बच्चों, एक पॉइंट पे टॉर्क का एक्सप्रेशन जब हम ऐसे लिखेंगे tau is equal to M B sine theta, और वो जो थीटा वैल्यू है, याद है आपको, वो थीटा वैल्यू बहुत दिमाग खराब कर सकती है अगर वो थीटा वैल्यू यहां पे अलग से आ रही है, और फिर अगर वो एक डिफ्लेक्शन का थीटा अलग से आ रहा है, तो there can be a lot of chaos if we don't ensure a radial magnetic field. A radial magnetic field ultimately will give you the value of this theta as 90 degree. ये बात को समझना थोड़ा सा थ्योरेटिकल पॉइंट है, बट डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा अपने प्रैक्टिकल्स में भी कि फील्ड लाइंस हमेशा इस तरह से बन गई है that they are always perpendicular to the area vector. हम्म, आपकी जो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है नॉर्थ से साउथ में, वो क्या है कि रेडियल डायरेक्शन में है। तो यहां पे जब कॉइल होगा, यहां पे इन बिटवीन जब भी कॉइल होगा तो वो कॉइल के एरिया वेक्टर के हमेशा परपेंडिकुलर होगा। अगर ऐसा होता है तो B is always perpendicular to the area vector का क्या मतलब होता है कि जो theta angle between B and A होगा वो 90 डिग्री होगा, और उसकी वजह से टॉर्क निकालना, M B sine theta sine 90 निकालना बहुत आसान हो जाएगा। इनफैक्ट टॉर्क का एक एक्सप्रेशन हमने tau is equal to C theta लिखा था, और टॉर्क का एक और expression tau is equal to M B हो जाएगा। सिंपल सी बात है। एम बी को भी हम क्या लिखेंगे, number of turns I into area जो भी है वो, ये, ये रेक्टेंगुलर कॉइल है तो मोस्टली आपको लेंथ और विड्थ दे रखी होगा, बट टोटल एरिया दे रखा है। एंड ये इतना आसान हो जाएगा, ये यहाँ पे दो इक्वेशन आपके पास बन जाएगी, tau is equal to C theta and tau is equal to N A I B. तो यार plane of the coil, plane of the coil, इस कॉइल का जो भी प्लेन है, ये, ये प्लेन क्या इंश्योर करेगा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, आप ये देख रहे हो कि नहीं, ये देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप ये बुक्स में पढ़ोगे, आप जब ये लाइन बुक में पढ़ोगे, अगर अच्छी बुक है तो पहली बात लिखा होगा, और अगर ये लाइन को वहां पे नहीं समझ पाओगे तो यहाँ पे डायग्राम में जरूर समझ जाओगे कि plane of the coil is always parallel to the magnetic field. हाँ, either you say that area is perpendicular to the magnetic field और you say that the plane of the coil is parallel to the magnetic field, they are one in the same thing, क्योंकि जो एरिया वेक्टर होता है वो प्लेन के परपेंडिकुलर होता है। ये एरिया वेक्टर और ये plane of any coil are perpendicular to each other. कल भी मैंने आपको ये चीज बताई थी, कल भी हमने मैक्सिमम टॉर्क कब होगा ये डिस्कस किया था। तो ये अगर एरिया वेक्टर है, ये अपना फिर से वो एरिया वेक्टर है और इसके परपेंडिकुलर में एरिया, ये एरिया है, मतलब ये कॉइल है मेरा, ये एरिया वेक्टर होता है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि plane of the coil, plane of the coil के अलोंग मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, या फिर एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर है। मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है और एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर है, या फिर प्लेन में लाई करता है। तो आप देखना इस डायग्राम में अभी, है ना, ये आपका मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है और आपने कॉइल कैसे रखी हुई है बेटा, कॉइल कैसे रखी हुई है, ऐसे रखी हुई है। तो वो जो कॉइल ऐसे रखी हुई है, क्या वो मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग है? क्या plane of the coil magnetic field ऐसे है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, तो क्या हम बोल सकते हैं प्लेन ऑफ द कॉइल और मैग्नेटिक फील्ड ऑलवेज पैरेलल है? या फिर उस कॉइल का देखना, ये कॉइल जो है, ये कॉइल ऐसी आई है, उसका एरिया वेक्टर मैग्नेटिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर होगा। तो यार ये बात मजा आ गया आपको तो लाइक ठोक देना जरूर, शेयर भी कर देना। बट ये चीज एक छोटा सा पॉइंट है जो कि कई बार आपको समझ नहीं आता है, अगर just without any diagram, without any animation आप समझो। Number one. Number two thing, if you know all of this, if you know all of these things now, अब आपको अगर पता है कि ये रेडियली इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है, है ना, ये मैग्नेटिक फील्ड की कैसे बना है, ये concave shape, concave shape of the magnetic, uh, you know magnets है। तो मैग्नेट्स की स्ट्रेट शेप नहीं है, मैग्नेट की थोड़ी सी इस तरह से कॉन्केव बन रहा है, यहाँ पे अगर गुफा बन रहा है तो कॉन्केव शेप बोलते हैं इसको। और इसका रीजन क्या है, उसकी वजह से ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है बी इज रेडियल, है ना। तो बी को रेडियल बनाने का क्या फायदा है, बी को रेडियल बनाने का ये फायदा है कि वो लूप के हमेशा पैरेलल रहता है, मैग्नेटिक फील्ड लूप के प्लेन के पैरेलल रहता है या लूप के एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर रहता है, तो ये थीटा हमेशा 90 डिग्री कांस्टेंट रह जाता है। और, और आप टॉर्क को, torque of the magnetic field को कैसे लिखेंगे, तो देखना यहां पे लिखना है आपको, torque of the magnetic field on a current loop tau is equal to M B sine theta, आपको पता है, ठीक है बेटा, ये चीज आपको पता है। But now if somebody tells you कि ये जो कॉन्केव शेप है इसकी वजह से रेडियल मैग्नेटिक फील्ड है, उसकी वजह से थीटा की वैल्यू हमेशा 90 डिग्री हो रही है, तो you will be simply writing this m into B into sine 90 degree, और आप लोग चिल मारेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू 90 डिग्री, ये बात ध्यान रखें, नंबर वन, ठीक है। फिर दूसरी बात ये भी है कि ये टॉर्क बैलेंस हो रही है एक स्प्रिंग की वजह से। This is getting balanced by the torque of the spring. Let's write that torque of the spring, that torque of the spring is C times theta. C क्या चीज है और थीटा वहां पे क्या चीज है, है ना, ये वाला थीटा अलग है और फिर वो वाला थीटा अलग है, but I am writing this as same theta. I hope you will not mind, या फिर मैं चेंज ही कर देता हूं, वरना तो माइंड बहुत ज्यादा कर जाते हैं आजकल। तो यहां पे अगर मैं अल्फा लिख देता हूं, the angle between the magnetic field and the area vector is let's say what I call alpha, so that यहाँ पे आप sin alpha sin 90 degree करके उस चीज को वैसे ही हटा देंगे, अल्फा आगे इस कहानी के बाद नहीं आएगा। But theta was the amount of deflection, theta is the amount of deflection in this diagram. यहाँ पे ये वाला थीटा है और ये थीटा और ये टॉर्क, टॉर्क है ना, अगर कॉइल को भी थीटा से टर्न करना है, कॉइल को भी इसके लिए थीटा से टर्न करना पड़ा, और उसके लिए एक यहाँ पे आपने, मैंने क्या बोला, यहाँ पे एक स्प्रिंग लगाएँगे, वो स्प्रिंग का एक, अ, टॉर्शनल कांस्टेंट है सी, तो F is equal to K X जैसी इक्वेशन, यहाँ पे tau is equal to C theta जैसी इक्वेशन आप बनाएँगे, and when these two will become equal, let's equate them now, when these two become equal, what equation do we get? We get that M B is equal to C theta, but M की वैल्यू नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करती है, करंट पे डिपेंड करती है, एरिया पे डिपेंड करती है, और डेफिनेटली मैग्नेटिक फील्ड तो एज इट इज है ही है। तो बच्चों यहाँ से अगर आपको I प्रोपोर्शनल टू थीटा आ जाता है तो अपना काम हो गया। यहाँ पे अगर आपको आई और थीटा एक दूसरे से प्रोपोर्शनल आ रहे हैं तो अपना काम हो गया। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा थीटा, है ना, the angle of deflection is equal to N A B, N A B divided by C and multiplied by current. So ultimately I get an expression where the deflection, theta is the deflection, ये चीज आपको लिखना चाहिए, is equal to number of turns in the coil, area of the coil, magnetic field by torsional constant into current. ठीक है, तो ये सारी चीजें अगर आपने थोड़ी बहुत समझी हैं तो इस पॉइंट पे आपको फिर से रिवाइज करवा दूँ जल्दी से कि tau is equal to K theta या C theta. Today we are writing C theta, है ना, today we are writing not K भी लिख सकते हैं, but F is equal to K X और ये वाला K दोनों सेम हो जाएँगे, इसलिए मैंने C लिखा है इस चीज को। तो this is tau is equal to C theta, number one. Okay, C is the torsional constant of the spring. What spring, what spring are we talking about here? जो ये एक तो कॉइल को है ना टॉर्क लगेगा, देखो अगर इस कॉइल में टॉर्क लग गया तो ये वापस से अपनी रिस्टोरिंग पोजीशन पे कैसे आएगा? अगर इस कॉइल को आपने एक स्प्रिंग से बाँध दिया है, स्प्रिंग से उल्टी डायरेक्शन में बाँध दिया है, तो वो स्प्रिंग का एक tau is equal to C theta है ना अरेंजमेंट है, वेयर थीटा इज दिस। तो ये सारी बातें आपको समझ में आ गई यार। ये आपने फाइनल एक्सप्रेशन निकाला है, एन क्या है, number of turns in the coil है, है ना, एरिया ऑफ द कॉइल है, theta is the deflection of the arrow, theta is also the deflection of the coil. ठीक है, ये जिस अमाउंट से होगा ये भी उसी अमाउंट से होगा। एंड यहाँ पे current sensitivity theta by I याद है आपको, करंट की सेंसिटिविटी किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, हम एक बार बात भी कर रहे थे। क्या करंट की sensitivity of the measuring instrument galvanometer, क्या नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने पे करंट सेंसिटिविटी बढ़ेगा? हाँ, क्या हम लिख सकते हैं current sensitivity will be, will be more if you have more number of turns? Yes. If you have more magnetic field, अगर हम मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा पाए, और मैग्नेटिक फील्ड कैसे बढ़ेगा यार, मैग्नेटिक फील्ड कैसे बढ़ सकता है? क्या मैं ऐसा कोई एक मटेरियल यूज कर लूँ, क्या यहाँ पे अंदर में एक सिलेंडर ऐसा मैं यूज कर लूँ जो कि है ना जो कि एक मैग्नेटिक प्रॉपर्टी रखता हो जो इस मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा सके। ये magnetic field radially inward, radially outward है, इस मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ाया जा सकता है by using a soft iron cylinder. ये जो इसका फिर पॉइंटर है, फिर ये ज्यादा डिफ्लेक्ट करेगा, अगर ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा तो ज्यादा डिफ्लेक्ट करेगा। और ये कॉइल के बीच में हवा, एयर भी हो सकती है, बट एक सॉफ्ट आयरन का अगर आपने मटेरियल लगा दिया तो वो मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा देता है, टॉर्क को बढ़ा देता है, अल्टीमेटली करंट की सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है। तो मजा आया, करंट की सेंसिटिविटी को मैग्नेटिक फील्ड बढ़ने से भी बढ़ जाएगा। एरिया ऑफ कोर्स हम लिमिटेड हैं, एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट है गैल्वेनोमीटर, उसमें कितना एरिया रख सकते हैं, you will try your best, but ऐसा नहीं है कि किलोमीटर स्क्वायर का एरिया आप बढ़ा सकते हैं। And you will, you will want to keep K also small, हाँ, you want to keep C और के, टॉर्शनल कांस्टेंट को भी आप छोटा रखना चाहोगे, एकदम टाइट स्प्रिंग, अगर एकदम टाइट वाली स्प्रिंग यूज कर ली तो ज्यादा डिफ्लेक्शन नहीं होगा। आप क्या चाहोगे यहाँ पे, कम टाइटनेस वाली स्प्रिंग हो जिसकी वजह से थीटा बाय आई डिफ्लेक्शन या डिवीजन पर यूनिट करंट ज्यादा हो, यानी कि करंट की सेंसिटिविटी ज्यादा हो। याद है, तो ये सारी चीजें हमने डिस्कस करी थी। This is the very first question of today's lecture and let's, let's see how many of you can answer this in limited time. Question number 1 देखना यार, इस क्वेश्चन को आप, आप लोग चुटकी में कर देंगे, बहुत मजा आएगा, आप लोग इसको कर दीजिए जल्दी से। And your answer should be in the live chat, your answer should be in the comments. ठीक है यार, आई हैव नो आइडिया, देखो मैंने बहुत ट्राई किया आज, अ, कि अपना लेक्चर एकदम स्मूथ जाए, इसी की वजह से शायद थोड़ा सा डिले भी हो गया एक पॉइंट पे, but is the voice and video and everything fine? Feedback देते रहना जरूर। और इस पॉइंट पे आपके आंसर आने लग गए हैं। Some of you are saying B, uh, some of you are saying A also, तो लेट्स सी यार, है ना, दोनों पे देख लेते हैं। आपका कॉइल ऑफ द गैल्वेनोमीटर के नंबर ऑफ टर्न्स दे रखे हैं 500, 500 is the total number of turns, है ना, and each turn has an average area भी दे रखा है, तो बहुत बेहतरीन। ये सारी वैल्यूज आपने जो अभी वो करंट सेंसिटिविटी वाले फॉर्मूले में देखी थी, करंट का वैल्यू भी 0.5 एम्पियर और टॉर्क भी दे रखा है, ठीक है। तो उस केस में मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? मैग्नेटिक फील्ड अगर आपको करंट भी दे दिया है और टॉर्क भी दे दिया है और ये सारी सही यूनिट में है, न्यूटन मीटर, ये भी आपका एम्पियर में दे रखा है, तो of course the relation between torque and all these variables is torque is equal to M B sine 90 degree, है ना। वो, वो अब आपको अहमियत समझ में आई कि यहाँ पे थीटा नहीं आएगा तो मस्त रहेगा। यहाँ पे अगर आप लोग अलग से एक और थीटा, यू नो, अ, अ, यहाँ पे अगर हम जैसे N I A B sine theta और लिख देते हैं और वो अलग थीटा है, हाँ, that is the angle between the area vector and the magnetic field, तो वो अलग थीटा होता, फिर ये अलग थीटा होता, बढ़िया खिचड़ी बन जाती। तो इसलिए आप लोग वहां पे उस चीज को रेडियल मैग्नेटिक फील्ड रख दिए ताकि 90 डिग्री होकर सेट हो जाए वो चीज, है ना, वो चेंज नहीं होगा। और ये बात अगर आपको पता चल गई है कि ये सारी चीजें हैं तो I will write I N I A B is the magnitude of the torque. और इससे आप लोगों ने कैलकुलेट किया यार, इससे बी की वैल्यू इनफैक्ट आपने tau divided by N I A calculate करी है, कैलकुलेशन है, बाकी सारी चीजें आपको दे रखी है, तो B is the right answer यार। इस वाले क्वेश्चन का बी राइट आंसर आएगा। मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू यहां से कैलकुलेशन करके 20 आती है, एग्जैक्टली 20 टेस्ला, एसआई यूनिट में इसको टेस्ला लिखेंगे, तो that is the correct answer. Everyone is writing B now. Question number 2, another question is there that which of these properties are ideal for a material of wire used, है ना, जो वायर को हम यूज कर रहे हैं सस्पेंशन कॉइल में, कॉइल में जो यूज हो रहा है moving coil galvanometer के लिए, moving coil galvanometer के लिए जो वायर यूज हो रहा है उसकी क्या अच्छी प्रॉपर्टीज आप लोग रखना चाहेंगे? Low torsional constant, high tensile strength, low temperature coefficient. ये सोच समझ के आपको आंसर करना पड़ेगा। Good conductor of electricity, what do you think, what do you think, which of these properties A B C D E, है ना, यहाँ पे पांच ऑप्शन है आज आपके सामने। हाँ है ना, एक कमेंट दिखा जैसे डाउट क्लियरिंग भी चल रहा है यहाँ पे कि why can galvanometer measure only small current. तो गैल्वेनोमीटर बहुत ही बेटा ऐसा समझो ना, गैल्वेनोमीटर बहुत ज्यादा सेंसिटिव बनाया जाता है so that even a small current, even a small current can deflect the needle, है ना। ऐसा उसको क्यों बनाते हैं, हमारी इच्छा है, ये हमने, अ, करंट को डिटेक्ट करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट बनाया है। Understand that galvanometer is not the instrument to measure current, है ना। गैल्वेनोमीटर को हम एमीटर में कन्वर्ट करते हैं, एमीटर अच्छा खासा रेंज का करंट मेजर कर लेता है, but galvanometer is to detect current, है ना। और करंट को डिटेक्ट करना है तो छोटा सा भी करंट, अगर छोटू सा भी कहीं पे होगा ना तो वो आपको डिटेक्ट हो जाए, उसके लिए आप क्या रखना चाहेंगे, आप ज्यादा करंट सेंसिटिविटी रखना चाहेंगे। ज्यादा करंट सेंसिटिविटी रखने के लिए आप नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा रहे हैं, लेकिन टॉर्शनल कांस्टेंट को कम रख रहे हैं। टॉर्शनल कांस्टेंट इसके डिनोमिनेटर में आ रहा है, तो टॉर्शनल कांस्टेंट को आप लो रखेंगे, दैट इज करेक्ट। बट ये सारी चीजें भी करेक्ट है। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे अब ई लिख रहे हैं, तो बच्चा गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी तो होना ही पड़ेगा। कॉइल में अगर करंट ही नहीं जाएगा तो फिर क्या मेजर होगा, तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी होना पड़ेगा। In fact low temperature coefficient of resistance क्या इंश्योर करेगा, इस पे बात करते हैं। लो टेम्परेचर कोफिशिएंट यानी कि अल्फा की वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो किसकी होती है यार, कौन से ऐसे मटेरियल है लिखना तो कमेंट में जिनकी अल्फा की वैल्यू, रेजिस्टिविटी की कोफिशिएंट की वैल्यू जीरो होती है, तभी जाके वो मीटर ब्रिज में, पोटेंशियोमीटर में भी यूज होते हैं। बोलो मैंगनीन, कॉन्स्टेंटिन, ये नाम याद आ रहे हैं। तो ये इनका क्या नेचर था यार, इनका नेचर था कि इनकी रेजिस्टेंस की वैल्यू टेम्परेचर के साथ भी कांस्टेंट रहती है। टेम्परेचर बढ़ जाएगा, हीट होगा, गैल्वेनोमीटर बहुत घंटों तक काम कर रहा है, हीट होगा तो, अ, अगर आपका रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा।
अगर हीट हो और लो नहीं हो, रेजिस्टेंस चेंज हो जाए तो करंट भी चेंज हो जाएगा यार। और एकदम से करंट चेंज हो जाए, एकदम से इस फॉर्मूले में करंट चेंज हो जाए तो यार डिविजन्स भी चेंज हो जाएगा, करंट सेंसिटिविटी अफेक्ट हो जाएगा। You don't want your instrument to finally have a dependence on heat, a dependence on temperature. तो आप वो लो रखोगे ताकि चीजें क्या है स्मूथ रहे, बढ़िया रहे, जिंदगी में ज्यादा टेंशन ना हो, और high tensile strength so that ज्यादा वियर एंड टीयर ना हो। हाँ, वियर एंड टीयर ये ना, ये नाम आपने सुना होगा। तो हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या इंश्योर करता है कि यार 10 बार, 100 बार, 1000 बार भी अगर इसको फुल स्केल डिफ्लेक्शन पे लेके वापस जीरो पे लाए, फुल पे लाके वापस जीरो पे लाए, तो अच्छी खासी टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी। तो उसमें क्या होगा कि वो मटेरियल जैसे स्टील होता है उसकी काफी अच्छी टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, जो ज्यादा, ज्यादातर स्प्रिंग होती है उनको हम इंश्योर करते हैं कि बहुत ज्यादा वियर एंड टीयर उनका ना हो, बहुत you know सालों तक चलता रहे। तो ऐसा करके ये सारे पॉइंट्स करेक्ट है and the right answer of this question is E. So these are the theoretical points, these are the practical applications of galvanometer. So guys, if you have done the understanding of galvanometer, एक और पार्ट है इस लेक्चर का जिसपे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, वो क्वेश्चंस शायद आपको ज्यादातर, आ, आएँगे अपने जो, आ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, क्योंकि ये चीज मेरे को याद है बोर्ड एग्जाम में ज्यादा आता है, है ना। Moving coil galvanometer का जो वर्किंग है वो बोर्ड एग्जाम में आता है, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में what other type of questions based on this same concept कि कॉइल को आप रोटेट कर रहे हो मैग्नेटिक फील्ड में, वो आता है। टॉर्क, एक तो torque of the current carrying loop in a uniform magnetic field हमने कल निकाला था, torque I A into B है ना, आई ए क्रॉस बी या एम क्रॉस बी, ये जो निकाला था। टॉर्क मेजर करना एक अलग चीज है, और उसमें भी मैग्नेटिक मोमेंट क्या चीज था, और मैग्नेटिक मोमेंट पे हमने क्वेश्चन किए थे। मैग्नेटिक मोमेंट के एक दो जो क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दिए, I will be taking their discussion on the Monday DPP, DPP number 6 में सब लोग आ जाइएगा, मजा आएगा। और वो मेंटी होगा तो वो है ना, ये चीज पे बेस्ड होगा तो वो चीज भी है। लेकिन what other kind of questions are there, there are some question in which work done, work done in rotating the loop in uniform magnetic field. In fact moving coil galvanometer में भी उस कॉइल को रोटेट करने में कितना वर्क करना पड़ा और क्या आपको वर्क करना भी पड़ा, like is there any work required to rotate the loop along this axis, along this particular axis. अगर आप ये लूप को रोटेट करते हैं और इस लूप की याद है पहली वाली ओरिएंटेशन क्या थी, शुरुआत वाली जो ओरिएंटेशन इस लूप की है वो मैंने डॉटेड से बनाई है, और उसमें जो इसका एरिया वेक्टर है वो इस तरह से आ रहा है। ये जो ओरिजिनल एरिया वेक्टर है इसका, ये अगर मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग है, ये मैग्नेटिक फील्ड राइट में इस डायग्राम को देखना, इस डायग्राम को बनाना भी, in fact area vector is like this, magnetic field is like this, and your area vector कैसे निकालते थे हम, राइट हैंड थंब रूल से। ये करंट की डायरेक्शन देखना, current is dotted जो डायग्राम है उसमें करंट कैसे घूम रहा है, ये कॉइल है बेटा, इस कॉइल में करंट अगर ऐसे घूम रहा है तो आप राइट हैंड थंब रूल के हिसाब से एरिया वेक्टर की डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन सेम आ रही है, तो उस केस में एम क्रॉस बी क्या होगा, उसमें ए क्रॉस बी क्या होगा, उस पॉइंट पे टॉर्क इज जीरो, टॉर्क उस पॉइंट पे जीरो है, टॉर्क मिनिमम है, टॉर्क मैक्सिमम होती है थीटा 90 डिग्री पे। तो आप इसको मैक्सिमम करने के लिए, इनफैक्ट आप इसको चेंज कर रहे हैं, आप इसको एक एंगल पे घुमा रहे हैं। So let's do one thing, area को हमने एक थीटा एंगल से टर्न किया, हम्म, एरिया वेक्टर को हमने एक थीटा एंगल से टर्न कैसे किया, आपने कॉइल को पूरा को पूरा थीटा से टर्न कर दिया। सिंपल सी बात है, जब साइड या एज इस कॉइल की थीटा एंगल से टर्न हो रही है इस एक्सिस के about, if this is theta, this is theta, definitely the perpendicular to the plane vector will also get turned through theta angle से ये टर्न हो गया है। और नया जो एरिया वेक्टर ये है, ये मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग नहीं है। अब ये जो एरिया वेक्टर है ये एक मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग ऐसे करके ए क्रॉस बी एक टॉर्क बना रहा है, और कल मैंने आपको इसका टॉर्क का डायरेक्शन भी पूछा था, तो वो ए क्रॉस बी कैसा आ रहा है, A cross B I into A cross B का डायरेक्शन क्या आएगा, वहां से देखना। अगर आपका ए वेक्टर ऐसे है और अगर आपका एक मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर ऐसे है तो ए क्रॉस बी ऐसे आ रहा है। इस डायग्राम में टॉर्क एक वेक्टर इस डायरेक्शन में बेटा आ रहा है, the direction of the torque is along the axis, torque वैसे भी एक्सिस के अलोंग होता है, और टॉर्क का ये जो मैग्नीट्यूड है ये थीटा पे डिपेंड कर रहा है। तो अगर हमको टॉर्क मालूम है तो I will start my discussion from this point. हम वर्क डन निकाल रहे हैं, अगर मेरे को टॉर्क मालूम है I into A B sine theta, ठीक है बेटा, और मुझे टॉर्क वेक्टर फॉर्म में भी पता है I into A cross B, है ना, ये वेक्टर फॉर्म में भी पता है। तो अगर मैं इस पॉइंट पे थीटा पे ऑलरेडी इसको डिफ्लेक्ट कर चुका हूं, लेकिन एक छोटा सा डिफ्लेक्शन डी थीटा और करता हूं, तो this is important, please pay attention to this. Suppose you take the area vector from here to here, you take the coil through a small deflection d theta, एक छोटा डिफ्लेक्शन डी थीटा अगर हमने किया है तो वो जो डी थीटा डिफ्लेक्शन है वो किस डायरेक्शन में, यहाँ पे डी थीटा डिफ्लेक्शन का भी बच्चों एक डायरेक्शन है। कौन मुझे बताएगा कि डिफ्लेक्शन का क्या डायरेक्शन है, डिफ्लेक्शन का क्या डायरेक्शन है? क्योंकि d theta is apparently a vector quantity, just like torque, just like torque which is a vector quantity. और टॉर्क का डायरेक्शन क्या आया, वर्टिकली अपवर्ड्स। इस डायग्राम में ए क्रॉस बी का डायरेक्शन ऐसे आया, टॉर्क हमने बनाया। उसी तरह से डी थीटा भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, तभी तो d theta by d t या omega, d theta by d t and omega है ना, एंगुलर स्पीड बोलते हैं अपन, लेकिन ये एंगुलर वेलोसिटी भी बोलते हैं कई बार। Angular velocity is a vector quantity. अगर ये इस डायरेक्शन में टर्न हो रहा है, ये अगर इस डायरेक्शन में ऊपर से देख रहा हूं तो क्लॉकवाइज में टर्न हो रहा है, अगर मैं फिर से ऊपर से आज देखने लगूं तो ये क्लॉकवाइज में टर्न हो रहा है, और क्लॉकवाइज में टर्न हो रहा है तो ये इनसाइड में एक डायरेक्शन रखता है। I am saying even d theta is a Vector quantity whose direction is right now in this diagram inside, मतलब मैं ऊपर से देख रहा हूं, इनसाइड मतलब वर्टिकली डाउनवर्ड। और उस केस में अगर टॉर्क और डी थीटा ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो हम वर्क डन निकालने के लिए एक छोटा amount of work done in छोटा displacement d theta tau dot d theta से निकालते हैं। तो एक तो ये दो तीन चीजें जो कि रोटेशन में हम कवर करते हैं। In case you have not done that, मैंने क्या बोला आपको शुरुआत में, तो सारे टॉपिक्स के लास्ट ईयर के इस साल भी कर रहे हैं हम, लेकिन लास्ट ईयर ऑलरेडी वो जो tinyurl dot com slash special Jayant वाली लिंक है उस पर मैंने वन शॉट रिविजन्स लगाए हैं। तो वहां पे एक डिस्कशन हम हमेशा लेते हैं कि d theta is a vector quantity, d theta is a vector quantity, है ना, ओमेगा भी एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसमें सपोज कोई एक इस पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट, अ, पार्टिकल ऐसे घूम रहा है, ठीक है, पार्टिकल कैसे घूम रहा है ऊपर से देख रहे हैं तो पार्टिकल एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है, तो उस केस में उसकी जो एंगुलर स्पीड होगी, उसकी एंगुलर स्पीड इस एक्सिस के अलोंग होगी, उसकी एंगुलर स्पीड इस पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट होगी, उसका डायरेक्शन भी दे सकते हैं, उसका मैग्नीट्यूड तो वी बाई आर आपको पता ही है, बट उसका डायरेक्शन ही होता है। और apart from this also d theta is a vector quantity, but delta theta is a scalar quantity. Theta जो एंगल होता है, जो प्लेन एंगल होता है या फिर difference of two angles, delta theta वो क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। तो ये छोटे मोटे यू नो लाइक चीजें हैं जो आपको डेफिनेटली मालूम होनी चाहिए। कमिंग बैक टू वर्क, क्योंकि हमको यहाँ पे वर्क डन निकालना है, तो मैं क्या बोल रहा हूँ, work done in rotating this loop, जो कि ऑलरेडी एरिया वेक्टर ऐसा था, फिर एरिया वेक्टर थीटा पे था और थीटा से भी डी थीटा, एक बार थीटा पे था उससे डी थीटा पे अगर हम लेके आ रहे हैं तो हमने देखा कि टॉर्क और डी थीटा का डायरेक्शन ऑपोजिट है, तो उस केस में डी डब्ल्यू का ये जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, this D W will be equal to minus tau d theta. ठीक है, इसको एकदम आराम से चबाएंगे, इसको एकदम आराम से प्रोसेस करेंगे। मे भी हो सकता है यहाँ पे कोई बच्चा पहली बार ऐसी चीजें पढ़ रहा है, लेकिन उसको लिखेगा तो डेफिनेटली समझ में आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इस चीज को फिर से एक अलग डायग्राम में देखते हैं, मैंने बोला ना ऊपर से देखते हैं, जैसे हमने इस डायग्राम को ऊपर से देखा है, एकदम ऊपर से देखते हैं, तो ये जो प्लेन है, ये जो लूप है, इसमें देखना ये करंट ऐसे आ रहा है, the current is coming like this, thereby area vector is like this, current is like this. आप अगर ऊपर से देख रहे हो, आप अगर इसको ऊपर से देख रहे हो, and let's name these points also, let's name the corners of this coil A B C D, ठीक है, ए बी सी डी करके इसके कॉर्नर्स को अपने नेम कर दिया। तो यहाँ पे डी से ए की तरफ करंट आ रहा है, ए से बी की तरफ करंट जा रहा है, ऐसे करके करंट है, तो इसका एरिया वेक्टर हमने ऐसे ले लिया था, ठीक है। Now the same diagram by looking at the top view, उसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, मैग्नेटिक फील्ड ऐसा ले लिया मैंने, ठीक है। यहाँ पे मुझे ए बी दिख रहा है, यहाँ पे मुझे ए बी इस कॉइल का दिख रहा है, सी नहीं दिख रहा है क्योंकि सी इसके जस्ट नीचे है। इनफैक्ट यहाँ पे करंट बी से सी में, बी से सी में करंट कैसे जा रहा था? नीचे जा रहा था। बी से सी में करंट ऐसे जा रहा था बच्चों, नीचे जा रहा था करंट। और सी से डी नहीं दिख रहा, आप ऊपर से देख रहे हो, लेकिन डी से ए में करंट ऊपर आ रहा है, डी से ए में करंट फिर से ऊपर आ रहा है, डी से ए में करंट यहाँ पे ऊपर की तरफ आ रहा है। और ये अगर आपको एक डायग्राम मिल रहा है टॉप व्यू से, तो इसमें भी समझने की कोशिश करो कि करंट अगर ऐसे घूम रहा है, करंट अगर इस डायरेक्शन में घूम रहा है, तो मैं राइट हैंड के फिंगर्स वैसे घुमाऊंगा तो एरिया वेक्टर कैसा आ जाएगा? एरिया वेक्टर ऐसा आ जाएगा। मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है, एरिया वेक्टर ऐसा है, they already have an angle theta between them, उनके बीच में ऑलरेडी एक थीटा एंगल है और एक डी थीटा हम क्रिएट करते हैं। So let's move this area vector by a small displacement d theta. तो बच्चा उस केस में डी थीटा की डायरेक्शन क्या है? उस केस में डी थीटा की डायरेक्शन, क्योंकि क्लॉकवाइज बोल रहे थे हम, क्लॉकवाइज में अपनी राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करो, इनसाइड में डी थीटा आ रहा है। So I am telling you this that d theta is a vector quantity, its direction in this diagram is inside, ठीक है, नंबर वन। फिर टॉर्क भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, टॉर्क भी उसी दौरान में एक वेक्टर क्वांटिटी है, टॉर्क भी एम क्रॉस बी होता है, I cross B, I A cross B होता है। तो मुझे ये बताओ मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, एरिया वेक्टर ऐसे, तो एरिया वेक्टर ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, तो ए क्रॉस बी कैसा होगा? क्या ए क्रॉस बी है ना, ए पहले रखना है, बी ऐसे रखना है, क्या ए क्रॉस बी, बी ऐसे है इस केस में, तो ए क्रॉस बी ऐसे आ जाएगा, आपकी तरफ आ जाएगा। इस डायग्राम में कैसे आ रहा था, इस पीछे वाले डायग्राम में ए क्रॉस बी कैसे आ रहा था, है ना, इस एक्सिस के अलोंग आ रहा था, और आप ऊपर से देख रहे हो, आप ऊपर से देख रहे हो तो डेफिनेटली ए क्रॉस बी या टॉर्क का डायरेक्शन आउटसाइड आ रहा है। Thereby can we say that the work done, small amount of work done by this torque, और टॉर्क का वर्क डन ये होता है, जैसे फोर्स, जैसे फोर्स का work done D W is equal to F dot D R होता है ना, एफ डॉट डी आर जिस तरह होता है उसी तरह से रोटेशन में टाउ डॉट डी थीटा होता है, डॉट प्रोडक्ट वहां पे भी यूज करना है आपको। तो ये बात अगर आपको अब क्लियर है तो now will move on with negative tau d theta. वो जो नेगेटिव साइन आ रहा है डॉट प्रोडक्ट में क्यों आ रहा है? क्योंकि इनके डायरेक्शंस ऑपोजिट है, क्योंकि इनके डायरेक्शंस ऑपोजिट है, तो work done minus tau d theta आएगा। लेकिन टॉर्क का मैग्नीट्यूड क्या है? टॉर्क का यहां से अगर मैं मैग्नीट्यूड देखूं तो वो एम बी साइन थीटा है। हम्म, टॉर्क का जो, अ, एंगल है ए और बी के बीच में, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया के बीच में जो एंगल है, तो टॉर्क का मैग्नीट्यूड कितना है? टॉर्क का मैग्नीट्यूड भी आप लोग एम बी साइन थीटा अगर जानते हैं तो अब उसको सब्स्टिट्यूट कर दें यहाँ पे, जल्दी से इस चीज को आप लिखें, this is equal to minus M B sine theta d theta, okay, and d W is this, then total work done in rotating this loop, है ना, M B minus साइन थीटा को साथ में ले लेते हैं और इस चीज को इंटीग्रेट कर रहे हैं हम, है ना। इनफैक्ट डी डब्ल्यू को भी हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, लेकिन कहां से कहां तक इंटीग्रेट करें, कहां से कहां पे मूव कर रहे हैं। तो लेट्स से एक थीटा वन पोजीशन थी और फाइनली एरिया वेक्टर का बी के साथ थीटा टू एंगल हो गया। Let's say from a position one to two work done आपने निकाला है, जिसमें थीटा वन से थीटा टू तक आपने angle between area and magnetic field, angle between area and magnetic field पहले थीटा वन था, फिर थीटा टू तक इंटीग्रेट करें, ठीक है। तो एक तो integration of minus sine theta क्या होता है, लिखना कमेंट में, integration of minus sine theta कितना होता है, is that minus cos theta और is that plus cos theta. ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस पॉइंट पे कि आप लोग माइनस प्लस का ध्यान रखें, क्योंकि माइनस हमने अंदर ले लिया है, ये वाला माइनस यहाँ पे था, यहाँ पे ले लिया है, और माइनस साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है प्लस कॉस थीटा बेटा, और क्योंकि कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा होता है तो ये इसका इंटीग्रेशन है, तो इसका डिफरेंशिएशन ये आना चाहिए, ये हमेशा चेक कर लिया करो। और थीटा वन से थीटा टू आपने अगर इसको लिमिट भी रख दिया है, then I am proposing work done in rotating a loop from position one to two. Position one में वो थीटा वन बना रहा था, पोजीशन टू कैसे भी हो सकती है, ऑब्ट्यूज अक्यूट कुछ भी हो सकता है, लेकिन जेनरिक फॉर्मूला हम निकाल रहे हैं, this equal to M B cos of theta two minus cos of theta one, ठीक है। तो एक तो ये चीज आपने लिखना है, थोड़ा सा अगर आप लिखोगे तो ये प्लस माइनस का साइन ध्यान में रहेगा। और ये अगर आपके पास work done by the magnetic field का फॉर्मूला आया है तो इसमें आप क्या चीजें और समझ सकते हो। आप एक बार के लिए आ, कुछ भी वैल्यू रख सकते हो, जैसे कि थीटा वन की वैल्यू जीरो डिग्री रख सकते हो और थीटा टू की वैल्यू नाइंटी डिग्री रख सकते हो। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ये वैल्यूज ली है, और वर्क डन फ्रॉम वन यानी कि जीरो डिग्री, जब वो दोनों पैरेलल थे, है ना, दोनों सेम डायरेक्शन में थे, तो नाइंटी डिग्री में, तो वो मैंने work done from zero degree to ninety degree अगर निकाला है तो I just use the formula now. अब मुझे इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं, मैंने फॉर्मूला इसे निकाला है। तो ये कॉस ऑफ नाइंटी डिग्री जीरो होता है बेटा, और कॉस ऑफ थीटा वन यानी कि कॉस ऑफ जीरो डिग्री जो कि वन होता है, तो ये चीज आ रही है माइनस एम बी। इस चीज को आप समझो भी, the work done here is negative. Why is that? क्योंकि आप क्या कर रहे हो, आप यहां पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, एरिया वेक्टर ऐसे है, तो ए क्रॉस बी टॉर्क की डायरेक्शन ऐसे है। टॉर्क कौन सी है ये? ये टॉर्क है मैग्नेटिक फील्ड की टॉर्क। अब मैग्नेटिक फील्ड की टॉर्क ऐसे है और आप theta equal to zero degree से थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री से नाइंटी डिग्री इसको टर्न कर रहे हो, जीरो डिग्री से नाइंटी डिग्री इसको टर्न कर रहे हो, यानी कि आप टॉर्क के ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो। टॉर्क ऐसे है और एंगल ऐसे जा रहे हो, तो ऑपोजिट डायरेक्शन में आप जाओगे तो डेफिनेटली आपने या मैग्नेटिक फील्ड ने work done by the magnetic field है ये चीज, तो वर्क डन टॉर्क अगर ऐसी है, एंगल ऐसा है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऐसा है, तो वो नेगेटिव साइन उस चीज को सिग्निफाई कर रहा है। जैसे फोर्स ऐसा होता है, डिस्प्लेसमेंट ऐसा होता है, तो फोर्स ऐसे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऐसा लग रहा है, या डिस्प्लेसमेंट ऐसा हुआ, फ्रिक्शन पीछे हुआ, तो वर्क डन नेगेटिव होता था ना। वैसे ही अगर इसका टॉर्क ऐसा है लेकिन आपने जीरो डिग्री से नाइंटी डिग्री किया है तो वो नेगेटिव आएगा। तो ये एक इसकी अंडरस्टैंडिंग हुई और ये क्वेश्चन भी हुआ यार। इस वाले क्वेश्चन को let's see how many of you can do this in the Next 30 seconds. हाँ, let's try and do this in the 30 seconds. Comments में आंसर लिख लेना बच्चों, गो थ्रू द क्वेश्चन। बहुत बेहतरीन, very good Rahman, very good Nishant, आप लोगों ने सभी ने माइनस एम बी एकदम सही लिखा है। अच्छा अच्छा, आप लोग इस चीज को समझ के कर पा रहे। So determine the work done by magnetic field. हाँ, this what we have calculated the formula is for work done by the magnetic field. तो वही आपको फॉर्मूला लगा के in rotating a loop of area A, uh, from position, hmm, where area vector is parallel to magnetic field, तो वो थीटा 1 आपको दिया हुआ है लैंग्वेज में, और from where area vector is anti parallel, theta 2 भी आपको दिया हुआ है, थीटा 1 भी दिया हुआ है। इसको जल्दी से लगा के A B C D answer कर दें। सभी लोगों ने A B C D answer कर दिया है और सभी ने लिटरली सभी ने सी लिखा है। यार मजा आ गया मुझे कि आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई है, दैट्स ग्रेट, क्योंकि थीटा 2 एंटी पैरेलल एरिया वेक्टर के मैग्नेटिक फील्ड एंटी पैरेलल और टाइम लिमिट में भी कर दिया आपने। और ये जब पैरेलल था, ऑफकोर्स पैरेलल था मतलब 0 डिग्री था, तो 0 डिग्री से 180 डिग्री के केस में आपने ये फॉर्मूला एज इट इज लगाना है। वर्क डन पहले 0 डिग्री पे था, फिर एंटी पैरेलल हो गया 180 डिग्री, तो उसमें क्या होगा, एम बी है ना, and cos of final vector, cos of theta 2, cos of theta 2 is cos of 180 degree and minus cos of 0 degree. बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, आप लोगों ने ये चीज माइनस वन है, ये चीज 1 है, ये चीज माइनस टू, और एम को क्या लिखेंगे, आई इंटू ए, एम को हमने आई इंटू ए लिख दिया और सी आंसर लिख दिया। बहुत अच्छा, ये चीज एक एक्चुअल क्वेश्चन है जो कि कंपटीशन में आया हुआ है। तो you have done this brilliantly, and if you have done this then I want to also tell you कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा। अब वर्क डन अगर आपने निकाला है तो एक potential energy of this coil which is kept in the magnetic field, उसका भी एक एक्सप्रेशन होता है, उस पर भी बेस्ड स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल आते हैं। तो देखना यार, potential energy of the current loop, एक लूप अगर आपने मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो उसकी वर्क डन वाली ये इक्वेशन से ही हम लोग क्या डिफाइन कर सकते हैं, change in potential energy. Change in potential energy when it was finally in position 2, initially it was in position 1, final minus initial. Change in potential is negative of the work done by the magnetic field, by the, है ना, जैसे आपका बहुत सारी सिचुएशन में ये जो पोटेंशियल एनर्जी की डेफिनेशन है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी हमने डिस्कस करी थी, मेनली इसको वर्क एनर्जी पावर इलेवेंथ में अपन पढ़ते हैं और उसी से ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी भी क्या आती है, delta U is equal to negative of the work done by gravitational field. तो वैसे ही negative of the work done by magnetic field अगर यहाँ पे आ रहा है तो नेगेटिव साइन इंपॉर्टेंट है, ये coming, this is coming from the definition. The definition of potential energy is change in potential equal to negative of work done By the conservative force. That force अगर आपको दिया है तो अच्छी बात है। आज हमको टॉर्क दिया था यार, तो टाउ डॉट डी थीटा हमने यूज किया, और नेगेटिव यहाँ पे एक इंट्रोड्यूस आपको करना है, that comes from the definition. तो अगर इस फॉर्मूले में मैं एक नेगेटिव लगा दूं तो मेरे पास U2 minus U1 यानी कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या आ जाता है, minus M B cos of theta two minus cos of theta one. Simple सी ये बात है। तो ये अगर पोटेंशियल एनर्जी का चेंज बता रहा है, this is the change in potential energy. तो मैं एक और चीज क्या कर सकता हूं, जब भी पोटेंशियल एनर्जी की बात होती है हम एक रेफरेंस लेते हैं। जैसे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में हम एक पॉइंट पे एक लेवल पे रेफरेंस लेते हैं, फिर उससे ऊपर पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव, उससे नीचे पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव, है ना, एक रेफरेंस ले लेते हैं। वो सी लेवल हो सकता है, वो एक ग्राउंड फ्लोर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। उसी तरह से आपको यहाँ पे भी रेफरेंस लेना है। व्हाट इज दैट रेफरेंस, जिससे कि यू जीरो हो जाए। तो यू की वैल्यू जीरो होना उस पॉइंट पे रेफरेंस लेना माना जाता है। उसके लिए यार मैंने थीटा वन को अगर 90 डिग्री रख दिया, देखना थीटा वन को अगर हम 90 डिग्री रख देते ये टर्म जीरो हो जाती है, तो वो करस्पॉन्डिंग यू वैल्यू उसकी जीरो हो जाएगी। और फिर एक जेनरिक पॉइंट पे, एक जनरल पॉइंट पे you to हमने यू ले लिया और थीटा टू को हमने थीटा ले लिया। तो ये वैल्यूज रखने के बाद, इस एक्सप्रेशन में ये सारी वैल्यूज रखने के बाद क्या आप बोल सकते हो क्या आ रहा है, U two minus U one क्या आ रहा है, U minus zero, U minus zero मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं left hand side is U is equal to theta two और थीटा वन की ये वैल्यूज रखना, थीटा की वैल्यू थीटा रखना, है ना, थीटा वन की वैल्यू 90 डिग्री रखना। तो क्या ये माइनस साइन, इस माइनस साइन को मत भूल जाना, minus of M B cos theta आ रहा है। और ये एक एक्सप्रेशन हो गया पोटेंशियल एनर्जी का, potential energy of a current loop in uniform magnetic field. और इससे कुछ याद आ रहा है, ये कहां देखा है आपने पहले? Have you seen this before? You have definitely seen and studied this before. If you have been regular on this channel, तो आपने डेफिनेटली ये देखा है। एक डायपोल की पोटेंशियल एनर्जी, एक डायपोल को रोटेट करने के लिए क्या वर्क डन होता है, ये सारी चीजें हमने डायपोल वाले लेक्चर में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में सीखा है जी। तो वो इंपॉर्टेंट चीज है कि ये और वो चीज एकदम पैरेलल में, एकदम वैसा का वैसा, वहां पे भी जाके देखना, reference is exactly the same. 90 degree पे हमने रेफरेंस लिया है, फिर किसी भी पॉइंट पे हमने माइनस पी डॉट ई, हाँ वहां पे जो पी आता था डायपोल मोमेंट आता था, ई आता था जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड आता था, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है और यहाँ पे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है यार, ये एम को बाद में जाके मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट बोलेंगे, अभी के लिए इसको मैग्नेटिक मोमेंट बोल रहे हैं। तो ये जो आपको पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आया है उसका हम रेफरेंस ले रहे हैं, ध्यान देना, we are taking the reference at theta equal to 90 degree, because of that u की वैल्यू 0 आती है। U की वैल्यू 0 आ रही है क्या? U का फॉर्मूला हमने क्या निकाला, u is equal to minus m dot b dot product यार, क्योंकि LHS क्या है, पोटेंशियल एनर्जी है।
आरएचएस क्या है? डॉट प्रोडक्ट है एक वेक्टर का दूसरे के साथ डॉट प्रोडक्ट क्या देता है? एक स्केलर आउटपुट देता है। Potential energy is a scalar quantity and उसमें भी अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो गई, थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो गई, तो क्या लगता है आपको ये चीज थीटा इक्वल टू 90 डिग्री पे जीरो आ जाएगा, हम्म, माइनस एम बी कॉस 90 डिग्री क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। तो वही रेफरेंस का मतलब हुआ नंबर वन, ठीक है, कॉस 90 डिग्री, आ, जीरो आ जाएगा। दूसरी बात, <clears throat> ये चीज अगर आपने समझ ली है, दूसरी बात minus M B cos 90 degree zero आ जाएगा। दूसरी बात क्या है, उस पॉइंट पे टॉर्क भी मैक्सिमम है। उस पॉइंट पे जब थीटा जीरो डिग्री है, कैसे जीरो डिग्री आप लोग, अ, थीटा 90 डिग्री कैसे है ये देखना, ये मैग्नेटिक फील्ड की ये डायरेक्शन है, ठीक है, और एरिया वेक्टर अगर उसके साथ 90 डिग्री बना रहा है तो ये 90 डिग्री आपको दिख रहा होगा। एरिया वेक्टर कैसे इस डायरेक्शन में, कैसे ये कॉइल कैसे है, इसमें करंट कैसे चल रहा है, करंट इस तरह से चल रहा है, एरिया वेक्टर ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे। This is the, uh, this is the proper point जहां पे यू को हमने रेफरेंस पे जीरो लिया है और इस पॉइंट पे हमको पता है टॉर्क मैक्सिमम है, क्योंकि यार टॉर्क की वैल्यू क्या थी, torque is equal to M B sine theta और साइन ऑफ 90 डिग्री है, तो डेफिनेटली टॉर्क की वैल्यू एम बी, जो कि टॉर्क की मैक्सिमम वैल्यू होती है। और ये चीज अगर आपको क्लियर हो गई तो एक और पॉइंट लेते हैं, u is equal to minus m dot b is the formula we just arrived at, but we are trying to understand two three cases जिनमें ऐसा होता है। तो देखना यार एक और केस लेते हैं, theta equal to zero degree, theta equal to zero degree में u is equal to minus m dot b लगाओ, u is equal to minus m dot b और this is equal to minus m b cos theta, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट में कॉस थीटा आता है, तो जीरो डिग्री एक और केस बनाते हैं, है ना, केस नंबर टू बोल देते हैं इसको, ठीक है, और ये केस नंबर थ्री। तो थीटा इक्वल टू, देखना इसको ओरल करते हैं, थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री के लिए क्या ये चीज माइनस एम बी हो जाएगी? Yes, is this the minimum possible value of the potential energy, is this the minimum possible value of the potential energy? तो ये मिनिमम पोटेंशियल यानी कि सबसे स्टेबल फॉर्म है, तो इसको स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन भी बोलते हैं। ये स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन क्यों है? क्योंकि पोटेंशियल की मिनिमम वैल्यू होना स्टेबिलिटी का प्रमाण है। यहां पे अगर टॉर्क की वैल्यू भी निकालूं, torque is equal to M B sine theta, अगर मैं जीरो डिग्री पे टॉर्क की वैल्यू जो कि M B into sine theta होती है वो निकालूं तो वो भी जीरो आ रहा है, मतलब कि ये आपको बता रहा है कि ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है। टॉर्क जीरो होना मतलब इक्विलिब्रियम पोजीशन है। कौन सी position? Theta equal to zero degree. Theta की वैल्यू यहां पे अगर जीरो डिग्री है, if area vector and B are parallel, there are so many things here, है ना, B is parallel to area vector, वो सब मैंने लिख दिया है। थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री है, थीटा जीरो डिग्री पे यू मिनिमम है, पोटेंशियल की मिनिमम वैल्यू है, तो ये, ये एक स्टेबल पोजीशन है, यहां पे ये आना चाहेगा। अगर इसको मैं राइट में डिफ्लेक्ट कर दूं तो टॉर्क इसको इस पे ले आएगी, अगर मैं इसको लेफ्ट में डिफ्लेक्ट कर दूं तो ए क्रॉस बी टॉर्क इसको यहां पे ले आएगी। तो this is called the stable equilibrium position. And the other case where theta is 180 degree, theta area vector और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में 180 डिग्री है, तो एरिया वेक्टर करंट का ये डायरेक्शन है बेटा, करंट का ये डायरेक्शन है, इन दोनों के बीच में थीटा इक्वल टू 180 डिग्री है, और इन दोनों के बीच में जब थीटा 180 डिग्री है, क्या उस पॉइंट पे minus M B cos 180 degree minus M B cos 180 degree plus हो जाएगा? तो क्या ये यू का मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू है? क्या ये पोटेंशियल एनर्जी का मिनिमम था तो ये मैक्सिमम है, क्योंकि उस चीज में कॉस ऑफ माइनस वन हो सकता है मिनिमम से मिनिमम, और minus cos of minus one क्या हो जाएगा, मैक्सिमम प्लस एम बी हो जाएगा। And this is called maximum potential energy को आप अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन बोलते हो। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन कब होती है? जब आप एक टॉप ऑफ द हिल पे हो, एक माउंटेन के टॉप पे हो, जब पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, और फिर अगर आप उससे नीचे उतरते हो तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होती है, और वो टॉप मोस्ट पॉइंट आपकी अनस्टेबल है, क्योंकि थोड़ा सा भी डिफ्लेक्ट किया टॉप ऑफ द माउंटेन से, थोड़ा सा भी आपने राइट में या लेफ्ट में किया तो वो पार्टिकल नीचे आ जाएगा, पार्टिकल नीचे आ जाएगा। तो उसी तरह से इस पोजीशन पे, ऑल्दो इस पोजीशन पे थीटा इक्वल टू 180 डिग्री होने के कारण टॉर्क की वैल्यू क्या है, थीटा इक्वल टू 180 होने के कारण टॉर्क की वैल्यू एम बी साइन 180 कितना होता है, साइन 180 भी जीरो होता है, साइन 180 डिग्री भी जीरो होता है। तो टॉर्क इस केस में भी जीरो है, टॉर्क इस केस में भी जीरो है। टॉर्क को आप जब जीरो बोलते हो वो एक इक्विलिब्रियम की पोजीशन है, जैसे फोर्स को जीरो बोलने पे इक्विलिब्रियम होता है, तो ये इक्विलिब्रियम है जिसमें ए को जैसे ही आपने राइट में शिफ्ट किया है ना, एरिया वेक्टर को मैंने थोड़ा सा राइट में शिफ्ट कर दिया, तो ए क्रॉस बी टॉर्क इस पे कैसे बनी, एंटी क्लॉकवाइज, ये एरिया घूम के ऐसे आ जाएगा। अगर आपने इस एरिया को लेफ्ट में थोड़ा सा शिफ्ट किया तो उस केस में ए क्रॉस बी टॉर्क की डायरेक्शन ऐसे आ जाएगी, तो ये इसको घुमा के ऐसे कर देगा, और ultimately this is that position like the top of the hill. थोड़ा भी लेफ्ट में किया, थोड़ा भी राइट में किया, राइट में किया तो ये ए क्रॉस बी, और लेफ्ट में किया तो ये ए क्रॉस बी, इसको यहां पे ले आएगा, थीटा इक्वल टू 0 डिग्री पे लाने की कोशिश करेगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम पे लाने की कोशिश करेगा। तो ये सारी चीजें ही हमने डायपोल के केस में भी डिस्कस करी थी। और आप लोग एक बार इस चीज को किसी बुक में पढ़ोगे यार तो आपको बहुत समय लग जाएगा, तो वो चीज मत करना। आप लोग इनफैक्ट इसी वीडियो को 2-3 बार अगर देखने की भी जरूरत पड़ रही तो देख जरूर लेना यार, क्योंकि उसी से बात बनेगी। तो this question, this is homework question, and definitely this formula जो हमने डिराइव किए हैं वो क्या होता है कि पहली बार अगर कोई देख रहा है, जैसे डायपोल वाला अपना डिस्कशन देखा है, उसके बाद अगर कोई देख रहा है तो डेफिनेटली मस्त चमका होगा। U is equal to minus M dot B में हमने रेफरेंस ये क्यों लिया, ये सारी चीजें उसको क्लियर हो रही है। बट वही बात है, अगर किसी ने एक बार नहीं देखा तो देख जरूर लेना यार, मैंने परफेक्टली सारा कुछ एक लेक्चर में कर दिया और इतना कुछ हो गया। We have done moving coil galvanometer also and we have done potential energy and work done and everything also, so that's cool यार। ये एक और क्वेश्चन है जो होमवर्क में आप लोग करेंगे, ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग होमवर्क में करके कमेंट्स में आंसर कर देंगे यार, and that will be great, that will be awesome. और इस क्वेश्चन को हम, इस वाले को हम डीपीपी में भी लेंगे, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा हो सकता है डिस्कशन करने की जरूरत हो, और वो वाला क्वेश्चन आई थिंक सबसे हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन का मैं आंसर पीडीएफ में भी दे दूंगा। तो thank you so much everyone, we have covered so many things in just one hour, and that is the beauty of Unacademy JEE YouTube channel. You watching this awesome channel, you watching this entire team perform live daily in front of you. तो यार उसके लिए एक लाइक और शेयर तो बनता ही है। हैशटैग jee live daily से इस क्वालिटी एजुकेशन की फ्री रेवोल्यूशन को प्रमोट करिए, क्योंकि यार इस चैनल पे आप लोग हैं, इस चैनल पे बेल आइकन भी दबा दीजिए। लेकिन क्या होगा, यहाँ पे बहुत देश के कोनों कोनों में अभी भी ऐसे बच्चे हैं जिनको कोई आइडिया नहीं है कि यार ऐसे भी पढ़ाई होती है, ये सारी चीजें समझने में मतलब एकदम से सच में इतना समय लगता है और बस इतना ही होता है, उसमें क्वेश्चन हो जाते हैं। तो वो क्वेश्चन वाला पार्ट हम लोग डीपीपी में हैंडल करते हैं। वो मंडे ट्यूसडे वेंसडे को जो छह बजे हम लोग डीपीपी डिस्कशन कर रहे हैं, अनिवार्य है, तो उसके लिए आप लोग अपना मोबाइल में अलार्म लगा लें। और Thursday Friday Saturday seven P M, eight P M, nine P M अपना पीसीएम चल रहा है। And we are going to start magnetic field tomorrow. कल Friday first day first show में हम लोग मैग्नेटिक फील्ड स्टार्ट करेंगे, तो उसके लिए लाइव रहेगा बच्चों। यहाँ पे टेलीग्राम सिक्योर्ड ग्रुप में है और live daily dot M E slash J E पे सारे हमारे इस साल के लास्ट ईयर के डीपीपी सारे एक पॉइंट पे आपको मिल जाएंगे नोट्स के साथ में, ठीक है। और उसके अलावा बच्चों Unacademy dot com, Unacademy dot com is that place जहां पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स ऑलरेडी बच्चों को पढ़ा रहे हैं। इंडिया के बेस्ट के साथ आप लोग बातचीत कर सकते हैं, लाइव क्लासेस होती है तो इंटरेक्शन बहुत बड़ी, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही स्मूथ है। इनफैक्ट आप लोग वहां पे एक पोल प्रैक्टिस करते हैं जो कि आई थिंक बच्चों को एक अलग ही एडवांटेज दे रही है, क्योंकि क्वेश्चन जब ऐसे आता है, क्वेश्चन आपको ऐसे दिखता है, क्वेश्चन अगर आपको एबीसीडी फॉर्मेट में, एमसीक्यू फॉर्मेट में जैसा एग्जाम में आ रहा है वैसे ही अगर हर लेक्चर में आंसर करने को हो रहा है तो that inspires you to do best in your test also. Your test will be finally like this. आप जो भी नीट या जो भी JEE एग्जाम देने वाले वो अल्टीमेटली ऐसा दिखेगा, इतने नंबर का होगा, ये टाइमर के साथ होगा। और वैसे प्रैक्टिस अगर आप रोज करने वाले हो, वीकली टेस्ट देने वाले हो, उनके एनालिसिस में आप देखने वाले हो कैसे physics केमिस्ट्री मैथ्स में कहां गलती हो रही, कैसे इंप्रूव करें, किसी के कंपैरिजन में कितने मार्क्स अपने कम पड़ रहे हैं, ये सारी चीजें जब आपके हाथ में होती है, when your performance is right in front of you, definitely you're going to excel. And Unacademy subscription, unacademy.com is the place where you want to be, जहां पे लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होते हैं। इंडिया के बेस्ट यहाँ पे है बच्चों, वो, वो दिल्ली के एजुकेटर्स, वो कोटा के एजुकेटर्स, वो jee live daily टीम के एजुकेटर्स, वो top authors of the countries, यार वो सभी लोग यहाँ पे अब मौजूद हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स को चेकआउट करिए, unacademy.com पे जाके IIT JEE select करिए। Those educator will be in front of you and definitely it's a marvelous feeling to get learning from them. तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे भी आप देख सकते हो ये चीज, अनअकैडमी की एक लर्निंग ऐप है, उसको डाउनलोड करके उसके मेन्यू में प्लस है, उसके मेन्यू में प्लस पे जाके IIT JEE select करना है, क्योंकि क्या है कि बहुत सारा कंटेंट है वहां पे, तो आपको एक प्लस पे IIT JEE वाला कंटेंट देखना, नीट का कंटेंट है ना, अलग-अलग ऐसे कैटेगरीज बना रखी, उसके हिसाब से देखना ज्यादा फायदेमंद होगा। एंड एक पॉइंट पे अगर आप सोचते हो कि अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन आपको अफोर्ड करना है, लेना है, तो you can always go for the long term plan. वो सबसे ज्यादा अफोर्डेबल होते हैं, पर मंथ कॉस्ट उसकी सबसे कम होती है रुपीज 1500 पर मंथ। तो इतनी कम प्राइस में यार फाइनली आपको इतनी अफोर्डेबल प्राइस में JEE लेवल तक की एजुकेशन घर बैठे एकदम सिक्योर्ड फैशन में मिल रही है। और हाँ, इससे भी ज्यादा अफोर्डेबल करने के लिए इसको आप जयंत लाइव कोड से एनरोल करिए। ये मेरा पर्सनल कोड है, ये मेरी तरफ से आपको गिफ्ट है। इससे डेफिनेटली आपको 10% डिस्काउंट अवेल करना चाहिए। और प्लेटफॉर्म पे आते से ही get in touch with us, definitely we all will be, uh, we all will be talking about those things. So bye everyone, take care, keep practicing at your end, and definitely follow the Unacademy NEET channel, Unacademy CAT channel, JEE 24/7 channel, 9 10, ये सारे YouTube channels आपकी, आपकी you know मेहनत के लिए। तो बच्चों आप लोग इसको फॉलो करते रहिए regularly, and let's crack it. We'll see very soon, uh, in the DPPs how you all perform. So bye everyone, take care and keep practicing.